Hello, what's up guys, my name is Vinod Bahadur Thapa and today in this video we will see throttle in JavaScript in Hindi. जी हाँ गाइस, ये जो throttling का जो ये कॉन्सेप्ट है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड it doesn't matter कि आप JavaScript यूज़ करो या कोई और लैंग्वेज यूज़ करो, ये एक ट्रिक है बेसिकली, ये एक टेक्निक है जो आपको यूज़ करना चाहिए अपने एप्लीकेशन का जो परफॉर्मेंस है उसको इंप्रूव एंड then better करने के लिए, ठीक है। सो गाइस, आप देख सकते हो कि मैं अपने वेबसाइट पे आ चुका हूँ and here we have a normal count and then throttle count, ठीक है। तो अब throttle को आप इस तरीके से समझिए कि जब भी आप कोई इवेंट करोगे फायर या आप कोई भी फंक्शन को करोगे कॉल, तो एक फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम के बाद आपका ये जो throttle वाला जो फंक्शन है वो कॉल होगा। मैं आपको रियल एग्जांपल देता हूँ। देखिए सपोज ये आप राइट साइड में मेरे स्क्रॉल देख सकते हो, वर्टिकल बार। जब मैं स्क्रॉल करूँगा, मैंने कितना स्क्रॉल की उसकी वैल्यू आप देख सकते हो। नॉर्मली मैंने 82 उसकी वैल्यू है, मैंने कितनी बार स्क्रॉल किया, जो वैल्यू हमें देता है JavaScript वो 82 है। बट अगर आप देखोगे throttle काउंट आपको सिर्फ दो मिल रहा है, मतलब इन रियलिटी बता रहे कि मैंने सिर्फ दो ही बार स्क्रॉल किया। तो अब इसका फ़ायदा क्या है? लेट्स से गाइस आपने कुछ ऐसे फंक्शन डाला जहाँ पे यूजर जब भी स्क्रॉल करेगा उसके बेस पे आपको कुछ नंबर वहाँ पे डिस्प्ले कराना है, ठीक है। वहीं अगर यूजर ऐसे कंटिन्यूसली स्क्रॉल करता रहा, आप देख सकते हो कंटिन्यूसली स्क्रॉल करता रहा, तो कैसे आपका नंबर आना जाना आना जाना लगा रहेगा। लेकिन अगर आप throttle वाला कॉन्सेप्ट बेसिकली ये एक टेक्निक है आपके जो वेबसाइट उसकी परफॉर्मेंस को इंप्रूव एंड then better करने के लिए, तो throttle वाला जो कॉन्सेप्ट जो टेक्निक अगर आप यूज़ करोगे तो आप देख सकते हो ना, आप चाहे जितने बार स्क्रॉल करना है कर लो, लेकिन एक फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम के बाद आपका वो जो डिजिट है, जो डेटा है वो डिस्प्ले होगा। सेम यहाँ पे वही हो रहा है। एंड द बेस्ट पार्ट यही है गाइस कि जब जब आप इवेंट कॉल करते रहोगे वो चलता ही जाएगा। देखो आप देख सकते हो मैंने एक सेकेंड का टाइमिंग दिया हुआ है, जब जब मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ कंटिन्यूसली तब एक एक सेकेंड के बाद वो कॉल होता रहेगा। एंड अगर मैंने स्क्रॉल करना बंद कर दिया तो ये कॉल नहीं होगा। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैं अपने वेब स्टॉर्म पे आ चुका हूँ एंड मैंने कुछ कोड इतना लिख रखा। अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से, ठीक है, ये दो है। अगर मैं कुछ भी लिख दूंगा तो आपको ये रियल टाइम हमारा अपडेट हो रहा है, ठीक है, परफेक्ट। तो देखिए पहले तो सबसे पहले मुझे नॉर्मल काउंट चाहिए। जब भी मैं स्क्रॉल करूँ तो मेरी स्क्रॉल की जो वैल्यू है वो मुझे सबसे पहले नॉर्मली चाहिए। तो कैसे होगा, बॉडी पे मैंने ऑन स्क्रॉल ये जो इवेंट है उसको पास किया हुआ है एंड उसमें ये फंक्शन मैं कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। तो आ, ये जो फंक्शन है सो काउंट वाला, ठीक है, उसको मैं इस तरीके से simple using fat arrow function मैं यहाँ पे डिफाइन करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। एंड मैं बोल दूंगा जब भी हम स्क्रॉल करेंगे मेरे बॉडी पे तो मुझे ये फंक्शन को कॉल करना था, तो मैंने यहाँ पे उसको डिफाइन कर दिया। लेकिन मुझे क्या चाहिए, नॉर्मल काउंट चाहिए सबसे पहले, ठीक है। सो मैं यहाँ पे देखो गाइस क्या करता हूँ, मुझे नॉर्मल काउंट चाहिए होगा, सो मैं लिख देता हूँ नॉर्मल काउंट करके एक फंक्शन कॉल करता हूँ मैं यहाँ पे इस तरीके से, एंड जो भी मुझे चाहिए होगा मैं यहाँ पे उसको डिफाइन कर दूंगा। आई होप आप लोग को दिख रहा है, ठीक है। So we have this normal count and I know मैंने वहाँ पे उसको डिफाइन नहीं किया है। So let's go with const, perfect. So control shift and alt press कर दूंगा, इस तरीके से वो हो जाएगा, ठीक है। तो इतना तो मुझे मिल गया, लेकिन अब क्या चाहिए कि गाइस जब भी स्क्रॉल करूंगा जो वैल्यू मुझे मिल रही होगी वो मुझे यहाँ पे भी अपडेट करना है ना। दैट इज़ माई ये वाला पी फर्स्ट पैराग्राफ जिसको मैंने क्लास दे रखा है एन काउंट, है ना। तो मैं इसका जो रेफरेंस है उसको पा लेता हूँ। So let's go with, uh, document dot, let's go with query selector, वो ज़्यादा ईजी रहेगा, है ना। सो यहाँ पे हम चलते हैं dot query selector, this is it. And same ये throttle वाले का भी काम कर ही लेते हैं ना। So document dot query selector, यहाँ पे मैं चलता हूँ dot and, uh, we have a T underscore count and I believe ये नहीं आना चाहिए यहाँ पे एक एक्स्ट्रा स्क्वायर ब्रैकेट्स, ठीक है, परफेक्ट। अब हमने रेफरेंस लिया लेकिन इसको हमने कहीं पे भी असाइन नहीं किया। सो गाइस इसको मैं नॉर्मल काउंट बोल के एक वेरिएबल में जो है कॉन्स्ट वेरिएबल उसमें मैं स्टोर कर देता हूँ। एंड यहाँ पे let's go with, uh, throttle underscore, एक काम करते हैं डिव लिख देता हूँ बिकॉज ये डिव है ना, है ना, उसका रेफरेंस हमें मिलता है। दिस इज इट, ठीक है। सो अब मुझे क्या करना है कि जब जब मैं स्क्रॉल करूँगा इस फंक्शन को मैं कॉल कर रहा हूँ एंड जब ये फंक्शन कॉल होगा मुझे यहाँ पे किसी तरीके से ये जो नॉर्मल काउंट वाली वैल्यू है उसमें वो वैल्यू को अपडेट करना है। सो मैं इस तरीके से normal div dot inner H T M L, ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ, या दिस इज इट. अब बात ये आती है कि चलो ठीक है यहाँ तक तो हो गया, लेकिन मैं वो नंबर यहाँ पे डिस्प्ले कैसे कराऊंगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा सिंपल है। उसके लिए हम क्या करेंगे, मैं यहाँ पे चलता हूँ, लेट मैं लिख देता हूँ यहाँ पे count will be equal to zero, initial values की हम जीरो कर देते हैं। मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड जब जब ये फंक्शन कॉल होगा बेसिकली मैं इसको इंक्रीमेंट कर दूंगा एक से। अब मैं यहाँ पे से मैं जो पार्ट है इसको कर लेता हूँ कॉपी, है ना, एंड मैं यहाँ पे इस तरीके से कर देता हूँ डॉलर एंड देन ये जो मेरा काउंट की वैल्यू को अपडेट, ठीक है। एंड मैं एक काम करूँगा, मैं यहाँ पे, अ, नॉर्मल काउंट लिख देता हूँ and, uh, basically N underscore count, and इसलिए क्योंकि गाइस अभी इसके बाद मुझे Throttle का भी तो काउंट चाहिए होगा। सो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ एंड देन यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, दिस इज इट. सो ध्यान से देखना, अब जब जब मैं ये देखो गाइस, देखा मेरे, मेरे को इस तरीके से मेरा ये नॉर्मल काउंट तो हो गया, मतलब इसका मतलब ये जब भी आप स्क्रॉल करोगे उतने टाइम आपका ये फंक्शन कॉल हो रहा, मतलब 249 टाइम्स मेरा ये नॉर्मल काउंट फंक्शन कॉल हो गया। माय गॉड, ये हद से ज़्यादा है, ठीक है। वहीं अब Throttle काउंट का क्या मतलब होता है कि इसका कॉन्सेप्ट ये है, जब भी आप स्क्रॉल करोगे इट डजेंट मैटर आपने कितनी बार किया, लेकिन अगर आप एक बार भी करते हो या कंटिन्यूसली आप करते रहते हो देन आपको एक फंक्शन कॉल करना है after every fixed amount of time, ठीक है। मैं अब यहाँ पे बताता हूँ, देखो जब भी आप स्क्रॉल करोगे, हमने क्या किया हुआ है, शो काउंट फंक्शन हम कॉल कर रहे हैं ऑब्वियसली, ठीक है। तो मैं यहाँ पे भी ये जो मेरा Throttle है वो तो मुझे यहाँ पे भी डिफाइन करना पड़ेगा, आ, Throttle count, ठीक है। इस तरीके से ये फंक्शन तो मुझे चलाना ही पड़ेगा, हर बार मुझे ये चलाना ही पड़ेगा। लेकिन अब यहाँ पे मुझे उसको कैसे टैकल करना है वो मैं बताता हूँ, जिससे हमारी जो परफॉर्मेंस है वो इम्प्रूव होगा, ठीक है। फंडा तो पता चल गया कि आपको एक फिक्स टाइम इंटरवल के बाद इसको कॉल करना है जब भी हम स्क्रॉल करेंगे। फिलहाल तो अभी हमारे स्क्रॉल वाला सीन है, तो कैसे होगा? अगर आप ये सोच रहे हो कि एक फिक्स इंटरवल टाइम के बाद देन हम mostly set time out use करते हैं, राइट। एंड लेट्स से मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वन थाउजेंड मिली सेकेंड्स, मतलब आफ्टर एवरी वन सेकेंड्स। एंड अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ and let's go with one more new variable and this time T underscore count for our throttle count, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये जो मेरा Throttle काउंट है उसको मैं इंक्रीमेंट कर दूंगा आफ्टर एवरी वन सेकेंड, है ना। एंड ये जो पार्ट है इसी को मैं कॉपी करके यहाँ पे चिपका दूंगा and instead of normal div I will go with throttle वाला डिव इस तरीके से। एंड यहाँ पे instead of normal let's go with all right perfect. And last में आपको ये एंड uh, नहीं यहाँ पे आएगा, ठीक है। सो ध्यान से देखना, अगर आप सोच रहे हो कि मैं ये करता हूँ, ठीक है, कंट्रोल एस सेव कर दे रहा हूँ, तो मैं अगर स्क्रॉल करूँगा तो ठीक ये देखो गाइस आफ्टर वन सेकेंड ये चला, ठीक एक सेकेंड के बाद। But the problem over here is कि एक सेकेंड के बाद भी वो उतना ही चल रहा है जितना हमारा नॉर्मल काउंट चल रहा है। बस इसमें हो ये रहा है कि वो वेट करता है एंड जब जैसे ही वो वेटिंग टाइम पीरियड ख़त्म हो जाता है, जितने मतलब रिमेनिंग थे उनको एक साथ वो एग्जीक्यूट कर देता। भाई ये तो गलत है ना, जब आप वेट कर ही चुके हो तो एक ही बार चलाओ, क्यों इतनी बार चला देना। देखो 165 है, 188, ऑलमोस्ट आप कह सकते हो 23 फंक्शन चला दिया एक ही बार में। एक ही चलाओ ना, हमें तो एक ही बार दिखाना था। तो अब वो फंक्शनैलिटी कैसे होगा कि ठीक है एक सेकंड के बाद तो तुम चल रहे हो, लेकिन एक ही बार चलो, इतनी बार मत चलो, जो एग्जीक्यूशन है उसको आप ध्यान में मत दो, लेकिन एक ही बार चलो। तो यहाँ पे डिफरेंट ट्रिक्स हम अपना सकते हैं। एक सबसे ईजिएस्ट ट्रिक ये है, चलो ठीक है हम एक एक्स्ट्रा वेरिएबल का यूज़ कर सकते हैं जहाँ पे एक कंडीशन देंगे, इफ इफ इज scrolling, हाँ is scrolling is triple equal to true, तो ही अगर वो स्क्रोल ट्रू होता है, ठीक है। अब आपके दिमाग में एक चीज़ आ रहा होगा, ठीक है, मैं इसको सेट कर देता हूँ पहले तो इस, इस तरीके से, ठीक है। अब आपको एक आइडिया आ रहा होगा कि यार ये इज scrolling तो अभी तक हमने कहीं डिफाइन किया ही नहीं है। तो मैं आपको बताता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे चल रहा हूँ इस तरीके से, let is scrolling is equal to, first time इसको ट्रू वैल्यू दे देता हूँ। नाउ इसकी वैल्यू है ट्रू, ठीक है। एंड मैंने बोला कि ठीक है अगर इसकी वैल्यू होती है ट्रू तो ही ये चलाना, वरना मत चलाना आफ्टर एवरी वन सेकेंड्स। मैं इसको रिफ्रेश करूंगा, ध्यान से देखना, सेम वही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इट जस्ट हमने यहाँ पे एक कंडीशन ऐड कर दिया। लेकिन अब यहाँ पे एक पावर मेरे पास है एंड that power is कि ये जो पार्ट आपको दिख रहा है, ये जो दोनों चीज़, इसको अगर मैं यहाँ से हटा दूँ, ठीक है, एंड अगर मैं वो टॉप पे लिख देता हूँ तो ध्यान से देखना क्या होगा। अब मैं अगर जितना भी रिफ्रेश करूंगा दोनों एक साथ चल रहा है, दोनों एक साथ चल रहा है, अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि वन सेकेंड वाला टाइमर यहाँ से हट चुका है। लेकिन अगर अब मैं ये बोल दूँ कि अगर उसकी वैल्यू होती है ट्रू तो इंक्रीमेंट करो एंड वैल्यू को अपडेट कर दो, साथ ही साथ जब वैल्यू हो जाएगी अपडेट तो ये जो इज scrolling है उसकी वैल्यू कर दो फॉल्स, दैट्स इट। तो गाइस अब देखने वाली बात है कि मैं जितना भी स्क्रॉल करूँगा सी कुछ नहीं होने वाला। आपने देखा अब सिर्फ एक ही काउंट है, अब मैं जितना भी स्क्रॉल करूँ कुछ नहीं होगा, क्योंकि हमने एक बार जब भी स्क्रॉल किया तब मेरा काउंट एक से इंक्रीमेंट हुआ एंड देन वैल्यू हो गई थी फॉल्स। अब नेक्स्ट टाइम गाइस वो कुछ हो ही नहीं रहा क्योंकि कंडीशन ही मेरा फॉल्स हो चुका है। तो अब मैं क्या करूँगा कि ठीक आफ्टर वन सेकेंड ना मुझे एक सेकेंड के बाद उसको चलाना था, तो ये जो पार्ट है इसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे एक सेकेंड में कर दूंगा इस तरीके से पेस्ट एंड इसकी वैल्यू मैं कर दूंगा ट्रू। तो आप समझ रहे हो यहाँ पे क्या हो रहा है, आप एक सेकेंड के अंदर जितने भी बार स्क्रॉल कर लो मतलब ही नहीं है। तो अब इससे होगा ये कि हमारा ठीक एक सेकेंड के बाद उसकी वैल्यू हो जाएगी ट्रू, ठीक है, एंड जैसे ही ट्रू हुआ फिर से वो सिर्फ एक ही बार चलेगा, फिर वैल्यू हो जाएगी फॉल्स, ठीक उसके एक सेकेंड बाद फिर वो होगा ट्रू, फिर से वो एक ही बार चलेगा। मतलब जब जब हम स्क्रॉल करेंगे तभी देखो, देखा अब जब जब मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ एक एक सेकेंड बाद तो चलता रहेगा, क्योंकि रूल ये है कि जब जब हम इवेंट फायर कर रहे हैं एक सेकेंड बाद चलना है। लेकिन द मोमेंट मैं स्क्रॉल करना बंद कर दूंगा, बंद, फिर, फिर बस एक बार स्क्रॉल करूंगा फिर दस, फिर एक सेकेंड बाद करूंगा ये, तो एक सेकेंड के अंदर मैं कितनी बार कर रहा हूँ ये मैटर नहीं करता, लेकिन आफ्टर वन सेकेंड वो वैल्यू अपडेट करेगा, हमारा फंक्शन कॉल होगा and this is your throttling. So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आएगा एंड आपको पता चल गया होगा कि Throttling अगर आपको इंप्लीमेंट करना अपने वेबसाइट पे या अपने किसी भी एप्लीकेशन पे, देन दिस इज हाउ आप कर सकते हो, ठीक है। सो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना, इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे difference between throttling and debouncing in JavaScript, जिसमें आपको और भी ज़्यादा मजा आने वाला है। हालांकि मैं आपको बताना चाहूँगा मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका था, अगर आप ध्यान से देखोगे मैं यहाँ पे चलता हूँ, अगर आप देखोगे तो ये जो लाइव सर्च फिल्टर है, मैंने यहाँ पे आपको दिखाया था कि आप डी बाउंसिंग कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो। देखिए डी बाउंसिंग, तो अब मैं कल आपको डी बाउंसिंग एंड Throttling इन दोनों को एक साथ दिखाऊंगा कि आप कैसे टैकल कर सकते हो। So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट टारगेट हमारा सिक्स लाख सब्सक्राइबर, सो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.